नमस्कार, आप bole bharat देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। 24 सीटों के एमएलसी चुनाव के परिणाम अब अपने आखिरी चरण में पहुंच गए हैं। कई सीटों के परिणाम आ गए हैं, कई सीटों के रुझान आए हैं, कई सीटों पर गिनती जो है वो अब दूसरी वरीयता की हो रही है। वहीं एक खबर ऐसी आई है जिसकी उम्मीद शायद किसी ने नहीं की थी। कांग्रेस, कांग्रेस के लिए अब तक किसी ने ये नहीं कहा कि वो इस एमएलसी के चुनाव में कोई सीट भी जीत सकती है, लेकिन खबर बेगूसराय से आ रही है जहां कांग्रेस के उम्मीदवार आगे चल रहे हैं और वो भी लगभग 3500 वोटों से आगे चल रहे हैं। लेकिन खबर अब ये भी आ रही है कि कांग्रेस प्रत्याशी के आगे चलने के कारण जो बेगूसराय की काउंटिंग हॉल है वहां पर बहुत ज्यादा हंगामा हो गया है। बीजेपी, RJD और कांग्रेस समर्थकों के बीच भारी हंगामा हुआ है काउंटिंग हॉल के अंदर। आपको बता दें कि इस सीट पर लगभग बारह उम्मीदवार मैदान में थे। मनोहर कुमार यादव RJD के उम्मीदवार, रजनीश कुमार जो निवर्तमान एमएलसी हैं बीजेपी के उम्मीदवार, राजीव कुमार कांग्रेस के प्रत्याशी। किसी ने इस बात का अनुमान नहीं लगाया था कि इस सीट पर कांग्रेस प्रत्याशी आगे होंगे, राजीव कुमार इस सीट को जीत भी सकते हैं, लेकिन रुझानों में 3500 वोटों से वो इस सीट पर आगे चल रहे हैं। पिछली दफा जब चुनाव हुए थे तो बीजेपी उम्मीदवार रजनीश कुमार, जो कि अभी भी इस बार भी बीजेपी के टिकट पर मैदान में है, पिछली दफा 2015 में उन्होंने jdu उम्मीदवार को छियासठ वोटों से चुनाव हराया था, लेकिन इस बार की लड़ाई में वो पिछड़ गए हैं। कांग्रेस उम्मीदवार आगे चल रहे हैं राजीव कुमार। ये बेगूसराय की सबसे बड़ी खबर और बिहार का जो एमएलसी चुनाव है वहां का सबसे बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। वहीं एक और सबसे बड़ी खबर ये आपको बता दें कि पश्चिमी चंपारण का चुनाव भी बड़ा दिलचस्प हो गया है। पश्चिमी चंपारण के चुनाव में जो शुरुआती गिनती हुई, जो प्रथम वरीयता के जो वोट थे वो गिनती में किसी को बहुमत नहीं मिला। RJD उम्मीदवार सौरभ कुमार आगे जरूर रहे, लेकिन वोटिंग में किसी को बहुमत नहीं मिला, यानी कुल वोट के 50% से एक वोट अधिक चाहिए होता है चुनाव जीतने के लिए, किसी को नहीं मिला। तो दूसरी वरीयता की काउंटिंग पश्चिमी चंपारण के सीट पर हो रही है। वहीं दूसरी तरफ सबसे बड़ी खबर कांग्रेस के लिए बेगूसराय की सीट पर वो 3500 वोटों से आगे चल रही है। और भी पल पल के अपडेट इस चुनाव से संबंधित हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप बने रहिए bole bharat के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।